Hello dear students, how are you? Today we are going to read 14 lesson of 5th class. Dear students, the lesson name is conjunction. Conjunction क्या होती हैं? Uh, the definition of conjunction. Conjunction are the words used to join or connect two words or sentence together. यानी कि डियर स्टूडेंट्स, जैसे संबंधक होते हैं दो सेंटेंसों को या फिर दो वर्ड्स को जोड़ने वाले जो हमारे शब्द होते हैं उसको हम बोलेंगे conjunction. तो ये बहुत सारे होते हैं, जैसे otherwise, because, and, yet, since, but, काफ़ी सारे होते हैं। तो हमें जो इनका यूज़ है वो कहाँ कहाँ करना है, जैसे अगर किसी दो सेंटेंस एक जैसे दिए हैं, बिल्कुल एक जैसे, और उनका आपको एक बनाना है, सिमिलरिटी है उनमें, तो आप वहाँ पे एंड यूज़ कर सकते हो, एज वेल एज यूज़ कर सकते हो, या फिर बोथ यूज़ कर सकते हो। बट जहाँ पे कंट्रास्ट दिया गया, जैसे एक अमीर का सेंटेंस दिया गया और एक दूसरे में किसी को पुअर बताया गया, बिल्कुल कंट्रास्ट दिया गया, तो वहाँ पर आप बट यूज़ कर सकते हो, स्टिल यूज़ कर सकते हो, हावर यूज़ कर सकते हो, यानी कि जहाँ आप कंट्रास्ट, तुलनात्मक चीज़ें दी जाती हैं। नेक्स्ट है टाइम। कहीं पर भी अगर टाइम की बात की जाती है डियर स्टूडेंट्स, वहाँ पर आप यूज कर सकते हो till, until, after, since, before. But कहीं पर अगर कारण, कोई दो सेंटेंस दिए गए हैं बट उसमें कारण की वजह से हमें वो एक करने है, कारण दिया गया है, तो आप एज, सिंस, because का यूज करके आप उसको दो सेंटेंस का एक बना सकते हो। और कहीं पर आपका पर्पस दिया गया, उद्देश्य दिया गया, जैसे आ, किसी भी चीज़ में आप वहाँ पर लिस्ट, जैसे walk slowly, you might fall down, तो आप इसको लिस्ट यूज़ करके एक सेंटेंस बना सकते हो। या फिर सो that, कहीं पर कोई चीज़ दी गई है, जैसे आप काम नहीं करते तो फेल हो जाओगे, तो वहाँ पर आप that use करके दो सेंटेंस का एक बना सकते हो। कंडीशन दी गई है, जैसे आप पढ़ोगे नहीं तो फेल हो जाओगे, तो आप if use करके या अनलेस यूज़ करके उसका सेंटेंस को टुगेदर कर सकते हो। नेक्स्ट कंपैरिजन, अगर दो चीज़ों में कंपैरिजन दिया गया है then use करके, जैसे हमने डिग्री में भी पढ़ा था ये पहले, तो वहाँ पर आप then use करके तो ये एक सेंटेंस बना सकते हो। नेक्स्ट है कंसेशन, गुंजाइश, किस चीज़ की गुंजाइश होती है, आल दो, दो, येट, ये चीज़ें, जैसे वो बीमार है, सॉरी वह गरीब है, although he is poor है बट ऑनेस्ट, चाहे वो गरीब है बट ऑनेस्ट, उसकी उसमें गुंजाइश है, संभावना है भी वो गरीब होते हुए भी ईमानदार है, वहाँ आप यूज आल्दो, दो या एट, येट का यूज़ करके आप एक सेंटेंस वहाँ पर बना सकते हो। सो डियर स्टूडेंट्स, हम यहाँ पर कुछ एग्जांपल रीड कर लेते हैं जिससे आप अच्छी तरह से इनको समझ जाओगे। जैसे I have I have not seen him since yesterday, yesterday यानी कि टाइम आ गया तो हमने सिंस यूज किया कि मैंने उसको कल से नहीं देखा।
जो हमारा नेक्स्ट है, I could not came to school yesterday, मैं कल स्कूल नहीं आया। I was not feeling well, तो रीज़न यहाँ पे बताया है, तो इसके लिए हमने यूज़ किया बिकॉज, रीज़न बता दिया कि कल मैं बीमार था या फिर अच्छा फील नहीं कर रहा था इसलिए मैं नहीं आया। जो हमारा नेक्स्ट है, she behaves as if she was a queen, queen, वो ऐसे बिहेव कर रही है जैसे वो क्वीन हो। किसी के साथ सिमिलरिटी भी हो सकती है ना, सिमिलरिटी दिखाई है, एज इफ़ का हम यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है, if you, sorry, you will pass if you work hard, अगर आप मेहनत करते हो तो पास हो जाओगे। कंडीशन है, कंडीशन क्या है, मेहनत करना। नेक्स्ट है पर्पस, पर्पज के लिए यहाँ लिस्ट यूज़ किया है, walk slowly lest you might fall down, slowly चलो नहीं तो आप गिर जाओगे, ये पर्पस बताया इसमें। नेक्स्ट है the patient had died before the doctor arrive time, यानी कि डॉक्टर के आने से पहले जो पेशेंट था उसकी डेथ हो गई। सेवन्थ है हमारा don't go anywhere till I return, कि जब तक मैं नहीं आता तुम कहीं मत जाना, कहीं पर भी। टाइम दिया है आने तक। नेक्स्ट है he has not done his papers well still he hopes to pass, तो हमने कंट्रास्ट हुआ है कि मेरी होप तो अच्छी थी पास होने की, बट उसने अच्छा काम नहीं किया। कंट्रास्ट हो गया होप में और उसके पेपरों के करने में, तो हमने स्टिल यूज़ किया। नेक्स्ट है my mother is cooking food and my brother is helping her, दोनों ह्यूमन बीइंग यानी कि फादर, सॉरी मदर और ब्रदर के बारे में बात की गई है और दोनों उसके खुद के हैं, तो हमने यूज़ किया एंड क्योंकि सिमिलर हैं दोनों। नेक्स्ट है he was waiting for his friend but he did not come, हमने जो हमारा कंट्रास्ट था यहाँ पे कंट्रास्ट के लिए हमने बट यूज़ किया, उसने उसकी वेटिंग की लेकिन वेट करता रहा लेकिन वो नहीं आया, कंट्रास्ट हुआ तो हमने यूज़ किया but. So dear students, our lesson is complete. I hope you well understand this lesson properly. So thanks and have a nice day.